अरे मोदी जी बस एक चम्मच एक चम्मच और डालो अपने पतल में एक चम्मच और गोबी आलू डालो अरे मैंने अपने हाथ से इतनी बढ़िया तरीके से बनाया है डालो नहीं हमिस्ता जी बिल्कुल नहीं हम बिल्कुल भी नहीं खा सकता तुम्हारा गोबी आलू खाते खाते मन तो करना है कि दो चार प्लेट और खालू तुम्हारा गोवी आलू लेकिन पेड़ गबाई नहीं दे पा रहा है अपने पेड़ को कहा ले जाओ ये बताओ अमिस्सा जी अब रहने दो बिल्कुल भी एक चमच भी मन डालना मेरे पतल में गोवी आलू चलो मेरे घोबी आलू में मजा आ गया लेकिन ये चमच मट डालो मेरे पतल में मैं भी 12 पलेटे खा चुका हूँ तुम्हारे घोबी आलू की अब रहने तो आम मेरा पेड बिल्कुल जवाब दे गया अब मैं बिल्कुल नहीं खा बाऊंगा आउउगा अख दूंगा पैट रो अमिसाजी ने गोबी आलू से वही बा मैंने पूरी दुनिया घूमी है और दुनिया भर में बहुत-बहुत बढ़िया सबजी खाई है लेकिन जो अमिसाजी ने अपने हाथ से गोबी आलू बनाए उसकी बात ही निरा लिये बहुत ही गजब अमिसाजी तुम भी बातों को गोल गोल घुमा रहे हो मैंने पूछा इस गोबी आलू की रेस्पी बता दो किस तरीके से बनाया है तुमने मैं भी कभी कभी घाना बनाता हूँ मैं भी बना लू इस गोबी आलू को अरे माप करना मोधी जी लेकिन बुरा मत मानना मैं अपने गोबी आलू बनाने का तरीका किसी को नहीं बताता चलो कोई बात नहीं है मैं साजी मैं तुमसे जमर्दस्ती नहीं करूगा मत बताओ नहीं बताओंगे तो तुम्हारे ही पास आके खालियां करेंगे को भी आलू और क्या है मैं लोगों बीनियों को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो